स्वामी। तो देखिए, रोशनी का त्योहार दीपावली पूरे भारतवर्ष में बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। दीपों का ये पर्व अंधकार पर प्रकाश की विजय का प्रतीक। सनातन धर्म में दीपावली का विशेष महत्व है। दीपावली को पर्वों की माला भी कहा जाता है, क्योंकि यह पर्व केवल छोटी दीपावली अथवा दीपावली तक ही सीमित नहीं, ये पंच दिवसीय पर्व है, आप कह सकते हैं। देखिए, पौराणिक कथाओं की अगर बात करें तो पौराणिक कथाओं के अनुसार इस दिन मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम त्रेता युग में रावण का वध कर चौदह वर्ष के वनवास के बाद जननी जन्मभूमि पावन धाम अयोध्या वापस लौट रहे थे। इसकी खुशी में ही दीपावली का पावन पर्व हम मनाते चले आए हैं। तब से दीपावली का पावन त्योहार कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को मनाने का विधान है। इन्हीं सब विषयों पर रोचक जानकारियों के साथ तमाम जानकारियां साझा करने के लिए, तमाम बातचीत के लिए हमारे साथ एक पैनल जुड़ रहा है तमाम विद्वानों का। डॉक्टर अनीश व्यास जी हैं, ज्योतिषाचार्य। बहुत स्वागत है अनीश जी आपका इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए, बहुत आभार आपका। साथ ही साथ में हमारे साथ जुड़ रहे हैं रमेश भोजराज जी द्विवेदी जी, ज्योतिषाचार्य हैं, आपका भी बहुत स्वागत है सर।
नमस्कार,
हनुमान मिश्रा जी हैं, ज्योतिषाचार्य। हनुमान जी आपका भी बहुत स्वागत है जी मीडिया के साथ जुड़ने के लिए, बहुत आभार आपका।
धन्यवाद।
साथ ही साथ में हमारे साथ जुड़ रहे हैं डॉक्टर अंकित त्यागी, ज्योतिषाचार्य हैं।
आभार।
अंकित जी आपका भी बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
तो चलिए बिना किसी देरी के अब हम चर्चा की शुरुआत कर देंगे, क्योंकि तमाम ज्योतिषाचार्य हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अंकित जी, शुरुआत मैं आपसे ही करना चाहूंगा आज के इस कार्यक्रम की। जाहिर तौर पर शुभ दीपावली का पावन पर्व हम मना रहे हैं, क्यों मनाते हैं पावन पर्व दीपावली का, किस प्रकार का क्या विधान होना चाहिए, पूजा पाठ इत्यादि का, महालक्ष्मी को कैसे प्रसन्न करें। मैं चाहूंगा आपका ओपनिंग रिमार्क्स पर, ताकि लोगों को बेहतर तरीके से जानकारियां मिल पाए। अंकित जी।
जय श्री राम। मैं हूं डॉक्टर अंकित त्यागी, आपका अपना एस्ट्रोलॉजर, न्यूमरोलॉजिस्ट, लाल किताब एंड वास्तु कंसल्टेंट। सर, प्रथम सभी दर्शकों को दीपावली के इस पावन पर्व की ढेरों शुभकामनाएं। मां लक्ष्मी की कृपा आप सब पर बनी रहे। सबसे पहले बात करेंगे दीपावली के मुहूर्त की, क्या मुहूर्त रहने वाला है। कुछ लोगों को इस बात को लेकर भी कंफ्यूजन था कि दीपावली 12 तारीख को होने वाली है या 13 तारीख को होने वाली है। सबसे पहले तो स्पष्ट कर दें कि दीपावली का जो पावन पर्व है वो 12 तारीख को ही मनाया जाएगा। 12 नवंबर 2023 दिन रविवार को ही मनाया जाएगा। जो अमावस्या तिथि है वो 12 तारीख को दो बजकर चवालीस मिनट दोपहर में लगभग शुरू होगी और 13 तारीख दोपहर दो बजकर लगभग छप्पन मिनट तक चलेगी। क्योंकि प्रदोष काल 12 तारीख को रहने वाला है, इसलिए दीपावली का पावन पर्व 12 तारीख को ही मनाया जाएगा। दीपावली पर जो पूजा का शुभ मुहूर्त रहने वाला है, अगर हम प्रदोष काल की बात करें तो प्रदोष काल लगभग पाँच बजकर उनतीस मिनट शाम से आठ बजकर सात मिनट तक रहेगा। इस दौरान आप किसी भी समय पूजा कर सकते हैं। इसमें जो एक विशेष मुहूर्त पूजा का रहने वाला है वो पाँच बजकर चालीस मिनट शाम से सात बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगा। लगभग एक घंटे पचपन मिनट की ये अवधि रहने वाली है। दीपावली का जो पावन पर्व है, जैसा अभी मेंशन किया कि ये पंच दिवसीय पर्व है और बहुत सारे त्यौहार इसके साथ जुड़े हैं। छोटी दीपावली, फिर बड़ी दीपावली, फिर गोवर्धन, भैया दूज, ये सारे पर्व इसके साथ जुड़े होते हैं। बहुत ही अनुशासन के साथ ये पर्व मनाया जाना चाहिए, क्योंकि ये हमें अनुशासन सिखाता है। कहीं ना कहीं जब भगवान श्री राम लौटे थे तो खुशी में सब लोगों ने घी के दिए जलाए, सब लोगों ने खुशियां मनाई। आज भी वही अनुशासन हमारे अंदर होना चाहिए और हमें इंश्योर करना चाहिए, हमें सोचना चाहिए, हमें विचार करना चाहिए कि दीपावली का पर्व कम से कम ऐसा हो कि जो हमारे आसपास जितने भी लोग रहते हैं वहां कोई भूखा ना सोने पाए, वहां कोई लाचार ना हो, वहां कोई परेशान ना हो। जितना भी आप कर सकते हैं, बहुत सारे पूजा पाठ सब लोग करते हैं, माँ लक्ष्मी को बहुत मनाते हैं, आप मनाइए, भगवान की कृपा ऐसी हो, माँ लक्ष्मी की कृपा ऐसी हो कि आप सब पर खूब आशीर्वाद माँ लक्ष्मी का बना रहे। लेकिन अगर नर सेवा हो जाती है तो कहते हैं कि नर सेवा ही नारायण सेवा है।
बड़े बड़े ही बड़े ही सुंदर विचार अंकित जी, बड़े ही सुंदर विचार। और ये अपने आप में समझने वाली बात है कि नर सेवा कितनी महत्वपूर्ण है पूजा पाठ के साथ साथ में। इस पर महाराज जी से हम आगे बातचीत करेंगे, लेकिन हनुमान मिश्रा जी भी हमारे साथ जुड़े हैं, ज्योतिषाचार्य। हनुमान जी, क्यों आखिर कहा जाता है कि ये पंच दिवसीय प्रकाशोत्सव सुख और वैभव दिलाने वाला है?
जी। जी।
हनुमान जी।
न केवल दिलाने वाला है बल्कि इस समय हमें ऐसे कर्म भी करने चाहिए जिससे हमें सुख और वैभव मिले, क्योंकि सब कुछ अपने आप नहीं होता है, कर्म करने की प्रेरणा देते हैं त्योहार।
जी। जी।
शुरुआत धनतेरस यानी धन्वंतर जयंती से होती है, यानी उस दिन आपको अपनी आग आरोग्यता के लिए शपथ लेनी चाहिए कि आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे जिससे आप रोगी बने।
जी।
जब आप निरोगी रहेंगे धन्वंतर जी की कृपा से, तब आप लक्ष्मी एकत्र कर सकेंगे, और जब लक्ष्मी आएंगी, एकत्रित होंगी, तभी आप उनकी पूजा अर्चना कर सकेंगे। लक्ष्मी आती हैं पुरुषार्थ से, पुरुषार्थ के बाद आप मितव्ययी बने, उसे बचा कर रखें और पूजन अर्चन करें। जैसा कि आपने बताया हमारे साथी ज्योतिषाचार्य जी ने कि इस दिन सायंकाल जब सूर्य अस्त हो रहा होता है तब से दो घंटे चौबीस मिनट के लिए प्रदोष काल होता है। उस समय अवधि में सामान्य जन को पूजन अर्चन कर लेना चाहिए। इस बार की विशेष बात यह है कि आपको उसी समय अवधि के दौरान यानी कि सात बजकर पाँच बजकर उनतीस या तीस मिनट समय जो है, क्योंकि अलग-अलग जगहों पर स्थानीय समय अलग-अलग हो सकते हैं, वहां से लेकर आपको आठ बजकर सात आठ मिनट से दस मिनट तक का अंतराल हो सकता है अलग-अलग जगहों पर इस बीच में, और उस पर भी लगभग सात बजकर पैंतीस छत्तीस मिनट तक आपको वृषभ लग्न भी मिल जाएगी। इस समय अच्छी चौघड़ियां भी हैं। ध्यान रहे, कुछ विद्वान ज्योतिषी चौघड़ियों को पूजा अर्चना में शामिल नहीं करते, लेकिन बहुत सारे लोग करते हैं। तो ये जो प्रदोष वाला यानी सायंकाल वाला समय है सर्वोत्तम है, लेकिन यदि किसी कारण से आप इस समय पूजन अर्चन नहीं कर सकते हैं तो आठ बजकर आठ मिनट के बाद भी आपको निशीथ काल मिलेगा। तो आप उस समय अवधि में भी पूजा अर्चना कर सकते हैं, लेकिन अगर आप साढ़े दस बजे से पहले कर लेंगे तो और अच्छा रहेगा, क्योंकि इस बीच में अच्छी चौघड़ियां हैं। साढ़े दस के बाद जो है खासकर दस बजकर पचास मिनट तक निशीथ काल तो रहेगा, लेकिन इस समय अवधि में आपको चौघड़ियां अच्छी नहीं मिलेंगी किसी कारण, क्योंकि व्यापारी लोग इस समय पूजन कई बार दुकान चलाने के चक्कर में नहीं कर पाते हैं। तो अर्धरात्रि के समय सवा बारह बजे के आसपास से आपको स्थिर लग्न मिलेगी, सिंह लग्न, उस समय अवधि में भी आप पूजन अर्चन कर सकते हैं। यही सुझाव है आपके लिए। और कोई सवाल होगा तो आप पूछिएगा, मैं जरूर उत्तर दूंगा उसका।
बिल्कुल हनुमान, बिल्कुल हनुमान जी, बिल्कुल। देखिए बहुत सारे सवाल हैं, बड़े सारे सवाल।
जी।